अगर स्टूडेंट्स को बीपीटी और सिमिलर ट्रायंगल का जो कॉन्सेप्ट है और उसके बीच का जो डिफरेंस है वो नहीं पता है तो वो एक नंबर का क्वेश्चन भी नहीं हो पा रहा है। तो बस दिस इज़ हाई टाइम, पढ़ाई करना शुरू कर दो, कॉन्सेप्ट पे बहुत ध्यान दो, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस पे ध्यान दो, अलग-अलग सैंपल पेपर्स को भी करना स्टार्ट कर दो। देखो क्या होता है कि अगर आपने सैंपल पेपर्स भी कर लिए ना तो भी आपके 80% मार्क्स जो होते हैं वो आपके सिक्योर हो जाते हैं।